So hello everyone, I welcome you all to Saurabh Pandey UPSC YouTube channel में। अगर आप सिविल सर्विस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस चैनल से जरूर से जुड़े and download Saurabh Pandey CSE app. So एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, जैसे आप ये इंडियन एक्सप्रेस में भी देखोगे, the hindu न्यूज़पेपर में भी देखोगे, डिफरेंट डिफरेंट न्यूज़पेपर में आपका आया है। mahua moitra करके हैं, एक इंडियन Member of Parliament का जो है ये हिस्सा है uh, और इन्हें एक्सपेल किया गया है फ्रॉम लोकसभा। अब इस पर हम लोग चर्चा करेंगे। पहले we will try to understand case क्या है और फिर UPSC प्रोस्पेक्टिव में we will try to understand different dimensions, for example ethics और प्रिविलेज कमेटी के बारे में, और ये ये भी हम जानने का प्रयास करेंगे कि ऐसे अगर expulsion किया जाता है तो क्या संवैधानिक लेवल पे इसमें क्या प्रावधान है, वो भी जानने का प्रयास करेंगे। देखो, क्योंकि जो प्रश्न आपके लिए फ्रेम होगा that will not be related with the controversy, कि जो पॉलिटिकल डायमेंशन इसका नहीं होगा, लेकिन we have to understand constitutional part में एथिक्स कमेटी के बारे में और भी डिफरेंट डायमेंशन है। ओवरऑल पूरी चीज़ें हम लोग डिस्कस करेंगे। सो mahua moitra जो है वो इंडियन पॉलिटिशियंस हैं, फॉर्मर investment banker भी हैं, और इस वजह से हो सकता है कि थोड़ा मनी के एस्पेक्ट से रिलेटेड इनकी जानकारी ज़्यादा हो। और ये Member of Parliament के रूप में सर्व भी किया है फ्रॉम कृष्णानगर। uh, इन्होंने जो सीट जीती 2019 में और तृणमूल जो ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस है उसकी ये कैंडिडेट रही हैं। अब इसमें जिस केस में इनके ऊपर जिसकी वजह से इन्हें एक्सपेल किया गया है, फोर्टीन अक्टूबर 2023 में देहा दराई जो है एक करके हैं, उन्होंने एक्यूज़ किया moitra को कि इन्होंने दैट moitra रिसीव्ड मनी और उन्होंने फेवर किया फ्रॉम दर्शन, उन्होंने फेवर किया फ्रॉम दर्शन हीरा नंदानी, जो कि एक एक ऐसा ग्रुप है अडानी ग्रुप के खिलाफ है जो। अब इनका देखो एम ये था कि जैसे हर एक जो पार्लियामेंट का मेंबर होता है उनके पास ये एक राइट होता है कि जो क्वेश्चन है वो पूछ सकते हैं। Different different types of questions वो फ्रेम किए जा सकते हैं। स्टार्ट क्वेश्चन जिसमें आप ओरल पूछ सकते हो, यानी स्टार्ट क्वेश्चन रिटर्न लेवल पे भी क्वेश्चंस जो है वो पूछे जा सकते हैं। अगर कोई भी क्वेश्चन पूछा जाता है तो उसमें पूरा का पूरा मिनिस्ट्री इन्वॉल्व हो जाती है और उससे पॉसिबिलिटी हो सकती है, कोई कंट्रोवर्सी अराइज हो सकती है। तो ये कहा गया कि जो दर्शन जो ये हीरानंदानी है ये एक राइवल ग्रुप के हैं, जो अडानी ग्रुप है उसके राइवल ग्रुप से थे, एंड uh, कुछ ऐसे प्रश्न को पूछा गया जिससे अडानी ग्रुप के खिलाफ जो कंट्रोवर्सी है वो आपके अराइज हो और एक बिजनेस फेवर जो है वो हीरानंदानी है उनको मिल जाए। तो uh, दर्शन जो हीरानंदानी है वो जो रियल एस्टेट बिलियनियर है निरंजन हीरानंदा हीरानंदानी है उनके सन है, और उन्होंने like it was claimed that he used TMC MP, उनका जो लॉगिन आईडी है uh, उससे जो क्वेश्चन है वो पुट किया गया और डायरेक्टली जैसे जैसे मान लो लॉगिन आईडी उसमें क्वेश्चन अगर अपलोड करते हैं तो डायरेक्टली जो क्वेश्चन है वो स्पीकर तक रीच कर जाता है या जो लोकसभा के सेक्रेटेरिएट है वहाँ तक रीच कर जाता है और फिर उसकी जो प्रोसीडिंग है वो आपकी शुरू हो जाती है। अब प्रश्न यही है कि लॉगिन आईडी ऐसे शेयर करना चाहिए नहीं करना चाहिए, ये एक सोचने वाली बात आती है क्योंकि ऐसे कोई भी किसी की लॉगिन आईडी कैसे एक्सेस जो है वो आ, कर सकता है। अब एक जो आ, जो वहाँ पे भी रूलिंग मतलब अपने जो रूलिंग सरकार है उसमें आ, जो आ, उनके जो एक एमपी हैं एक दुबे करके हैं, उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा ओम बिरला जो स्पीकर हैं उनको एक लेटर भी लिखा और इसमें कहा गया कि जो मोइत्रा है वो डायरेक्टली एक स्कैम में इन्वॉल्व थी और उनकी उनके द्वारा जो एक कदम उठाया गया जिसके तहत उन्होंने कुछ ऐसे क्वेश्चंस को पूछा जो कि बिजनेस लेवल पे उनको कुछ लोगों को फेवर करे, जैसे जो क्वेश्चंस इस तरीके से फ्रेम किए गए कि किसी को बिजनेस लेवल पे उनको बेनिफिट आपका हो। तो ये कहा गया कि ये जो तरीका है या फिर ये जो एक प्रिविलेज मिलता है जिसमें जो भी Member of Parliament है वो आपका चीज़ें पूछ सकते हैं और साथ में अपने व्यू पॉइंट्स रख सकते हैं, ये एक प्रिविलेज है, कोई Member of Parliament उसको एंजॉय करता है। लेकिन यहाँ पे कहा गया कि ये जो ये कहीं ना कहीं ब्रीच ऑफ प्रिविलेज है और हाउस का भी कंटेम्प्ट है और ये क्रिमिनल ऑफेंस है। ये चीज़ हाईलाइट की गई जो मिस्टर दुबे करके जो पार्लियामेंटेरियन है उन्होंने इस तरीके से एक्यूज़ किया। अब ये एक बड़ा बड़ा आप कह सकते हो कि ऑफेंस के रूप में दिखाने का जो है प्रयास किया। जब आप ब्रीच ऑफ प्रिविलेज की बात करते हो इस, इसका मतलब कुछ जो राइट्स हैं, हर एक Member of Parliament कुछ राइट्स को एंजॉय करते हैं और इन राइट्स के बिना वो अपने जो फंक्शंस हैं उनको या फिर जो अपनी कार्य प्रणाली है उसको वो सही तरीके से रन नहीं कर सकते हैं। तो ऐसे कई प्रकार के जो प्रिविलेजेस हैं वो मेंबर को मिलते हैं और ये सिर्फ मेंबर को ही नहीं, सर्टेन प्रिविलेजेस जो है हाउस एज अ होल या पार्लियामेंट को भी कुछ जो प्रिविलेजेस हैं वो आपके रहते हैं, आपके रहते हैं, तभी पूरा का जो पूरा का पूरा जो बिजनेस ऑफ द हाउस है वो आपका रन कर सकता है। पार्लियामेंट किसी पर्सन को जो है पनिश कर सकता है अगर अगर वो पर्सन, चाहे वो Member of Parliament का हो या ना हो, बट इस केस में तो Member of Parliament है, तो सर्टेन लेवल पे जो भी बिजनेस हाउस का है सर्टेन रूल्स रेगुलेशंस के माध्यम से उन चीज़ों को रन किया जाता है। अगर कोई पर्सन उसको डिसरेस्पेक्ट करे तो उसे कंटेम्प्ट ऑफ द हाउस के रूप में कंसिडर किया गया। तो यहाँ पे जो भी कदम उठाया गया है एमपी के द्वारा, उनके खिलाफ जो क्लेम किया गया कि ये इस टाइप पे इन्वॉल्व थी, तो उसे कंसिडर किया गया है कि एक तो ब्रीच ऑफ प्रिविलेज भी है, at the same point of time contempt of the house के रूप में भी कहा गया। नाइनटीन नाइनटीन अक्टूबर 2023 में हीरानंदानी जो है वो अप्रूवर के रूप में टर्न हो गए, मतलब उन्होंने अप्रूवर के रूप में किया और उन्होंने कहा कि हाँ हाँ उन्होंने जो है एक प्रकार से, क्योंकि ये बिजनेसमैन है, इन्होंने ये जो एमपी है मोइत्रा हैं उनसे फेवर लिया था और उनके बिहाफ में इन्होंने प्रश्न भी पूछा था। और ये कहा गया कि इसमें फिर उन्होंने कुछ जो अमाउंट है उसको ट्रांसफ़र किया था, लगभग 75 लाख रुपीज़ है, हवाला ट्रांजैक्शन के माध्यम से इसको ट्रांस ट्रांसमिट किया गया। तो और ऑब्जेक्टिव यहाँ पे सिर्फ यही था कि कहीं ना कहीं उस प्रकार के प्रश्न पूछ के कोई ना कोई एक बिजनेस जो फेवर है वो आ, मिले आ, आ, वो मिले और एक कॉम्पिटिटिव एडवांटेज रहे अडानी ग्रुप के कंटेक्स्ट में। नाइन्थ नवंबर 2023 में पार्लियामेंट की जो इथिक्स पैनल है उसने रिकमेंड किया कि जो ये मेंबर है इनको इनको हटाया जाए। एट्थ दिसंबर लोकसभा ने इसको पास आउट किया है किया है और जो मेंबर है उनको एक्सपेल कर दिया गया। अब यहाँ पे हमें ये तो चलो एक इवेंट है जो हमने अभी डिस्कस किया। अब हमें कुछ पॉइंट्स जो है डिस्कस जो करना है जो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं जहाँ पे तो अभी जो हमने डिस्कस किया ये कुछ सर्टेन इवेंट्स हैं जो कि हुए हैं। अब आ, आ, ये डिस्कस करते हैं जो यूपीएससी प्रोस्पेक्टिव से देखा जाए तो इथिक्स कमेटी के बारे में। इथिक्स कमेटी का गठन हुआ था 2000 के अंदर और इसमें ये देखना है कि जो भी Member of Parliament है उनका जो नैतिक और ये इथिकल कंडक्ट किस तरीके से है। ऑल्दो ये ये डिफाइन नहीं किया गया है कि आखिर अनएथिकल कंडक्ट होता क्या है। ये चीज़ डिसाइड की जाती है by the by the committee itself. तो यहाँ पे क्या है कि कमिटी को जो भी कंप्लेन किया जाता है उस कमिटी उसको एग्जामिन करती है और फिर उसके बाद रिपोर्ट सबमिट होती है और पार्लियामेंट में वो रिपोर्ट आपकी रखी जाती है और फिर उसके बाद जो स्पीकर है वो उस रिपोर्ट को देखते भी हैं एंड स्पीकर के द्वारा फिर डिपेंडिंग अपॉन जो हाउस है उसमें डिस्कशन होके और फिर एक रेजोल्यूशन के माध्यम से जो भी पर्सन है uh, उस पर्सन के खिलाफ जो भी रिकमेंडेशन उस बेसिस में जो एक्शन है वो आपका लिया जाता है। सो यहाँ पे अनएथिकल क्या है ये चीज़ डिफाइन नहीं है। एक दूसरी कमेटी आई जिसे हम प्रिविलेज कमेटी भी कहते हैं। ये बहुत पुरानी कमेटी है। अब ये ये कंसिडर किया जाता है कि जो प्रिविलेज कमेटी है वो जो सीरियस एक्यूजेशन है उसको देखती है। 1951 में एक स्पेशल कमेटी है, it found a member guilty of promoting a business interest. उन्नीस सौ इक्यावन में ये चीज़ देखी गई कि प्रिविलेज कमेटी ने एक मेंबर को फाइंड किया कि कहीं ना कहीं कुछ बिजनेस इंटरेस्ट किसी को पुश करने के लिए या उसके बेनिफिट को प्रोवाइड करने के लिए, प्रश्न पूछ के कुछ बेनिफिट प्रोवाइड करने के लिए कोई एक मेंबर थे वो आपके इन्वॉल्व थे। इस चीज़ को आइडेंटिफाई प्रिविलेज कमेटी के द्वारा आपका किया गया। अगेन स्पेशल कमेटी ने इंक्वायर किया था cash for inquiry scam 2000, cash for query के स्कैम 2005 में, जहां 10 एमपी जो लोकसभा के थे उनको हटाने का या एक्सपेल करने का रिकमेंडेशन आपका दिया गया। प्रश्न ये आता है कि क्या जो ये एक्सपल्शन होता है क्या ये संवैधानिक है? देखो आर्टिकल 101 ये हाईलाइट करता है कि किस बेसिस पे कोई भी जो एमपी है उनको आ, हटाया जा सकता है, एक्सपेल किया जा सकता है, सीट से हटाया जा सकता है। तो एक तो जैसे खुद वो रिज़ाइन कर दें या फिर सर्टेन डिस्क्वालिफिकेशंस के उसमें क्राइटेरिया मेंशन है, जैसे मान लो 60 दिन तक कंटिन्यूस बेसिस पे अगर वो अटेंड नहीं करते हैं जो भी प्रोसीडिंग्स हैं हाउस की तो उनको आ, हटाया जा सकता है, एक्सपेल किया जा सकता है, जो स्पीकर है वो एक्शन जो ले आ, ले सकते हैं। लेकिन एक्सपल्शन एज अ टर्म के जो है वो आपका मेंशनड नहीं है। सो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने भी कुछ इसमें जजमेंट्स दे रखे हैं, जैसे Raja Rampal versus honourable speaker, ये जो एक केस है इसमें जो पावर ऑफ द पार्लियामेंट है, जो पार्लियामेंट है उनके पास ये पावर है that they can expel its member for breach of privileges. अब यहाँ पे कहा गया कि जो राजा रामपाल जो केस है जिसमें ऑनरेबल जो जो केस है जिसमें ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने इस चीज़ को हाईलाइट किया है कि even by using the article 101, इस आर्टिकल का इस्तेमाल करके किसी भी जो एमपी हैं या मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है उनको एक्सपेल भी किया जा सकता है। फिर दोबारा अमरिंदर सिंह जो केस है 2010 में, वहाँ भी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ये चीज़ हाईलाइट की कि अगर ऐसे कोई एक्सपल्शन किया जाता है वो असंवैधानिक। तो यहाँ पे दो डिफरेंट टाइप ऑफ जजमेंट्स जो हैं वो आपका हाईलाइट किए गए ऑनरेबल कोर्ट के द्वारा भी। अब यहाँ पे कहा गया कि ये ज़रूरी है कि जो भी प्रिविलेज है हाउस का उसको एक बैलेंस करके चला जाए, रिकनसाइल करके चला जाए कि कहीं ना कहीं एक तरफ तो हाउस का प्रिविलेज मेंटेन रहे at the same point of time जो डेमोक्रेटिक सेटअप है वो भी रहे, क्योंकि कहीं ना कहीं जो इंडिविजुअल है वो बहुत सारे लोगों को रिप्रेजेंट करता है तो हमारा डेमोक्रेटिक रिप्रेजेंटेशन भी बना रहे, and at the same point of time जो प्रिविलेजेस हैं हाउस के या इंडिविजुअल के जो प्रिविलेजेस हैं उसको भी हम प्रोटेक्ट कर सकते हैं। फिर ये भी कहा गया कि देखो अगर मान लो कोई कमेटी अगर किसी प्रोसीडिंग के माध्यम से जो है ये देखती है कि कोई आ, किसी एक्ट में इन्वॉल्व है कि नहीं है। तो पार्लियामेंट्री जो कमेटी की स्क्रूटनी है वो कहीं ना कहीं इतनी अधिक नहीं होती है जितना आपका जुडिशियल केस में होता है। जुडिशियल केस में क्योंकि पूरा एविडेंस एक्ट होता है और कुछ उसमें रूल्स रेगुलेशंस होते हैं, उसके माध्यम से किसी को भी जो भी इंडिविजुअल इन्वॉल्व होगा उसको हम उसके खिलाफ जो जो भी एक्शन है वो लिया जा सकता है। तो जुडिशियल केस एक डिफरेंट एस्पेक्ट है, लेकिन पार्लियामेंट्री कमेटी के द्वारा जो स्क्रूटनी होती है वो ऐसा एविडेंस पर बेस्ड इतना अधिक होता नहीं। सर्टेन सर्टेन कुछ जो ओपिनियंस और वो सारे आपके लिए जाते हैं और उस बेसिस में जो डिसीजन है या रिकमेंडेशन है वो आपको दिया दिया जाता है। ठीक है, तो ये कुछ आइडिया हमें रखना है, एथिक्स कमेटी, प्रिविलेज कमेटी, क्या expulsion संवैधानिक है कि नहीं है, और फिर how to reconcile privilege of the house and democratic representation. Saurabh Pandey CSE app आप लोग जरूर से डाउनलोड करें और ये जो करंट अफेयर्स टू इयर्स कवरेज, इसमें सारे के सारे जो पीडीएफ है मैंने डाल दिए हैं। One two three four five six seven सात टेस्ट के लगभग साढ़े तीन सौ क्वेश्चन आपके हैं एडवांस करंट अफेयर्स के, वो अपलोडेड हो चुके हैं। फाइव ए एम के भी आप देखोगे कंटेंट ऑलरेडी अपलोडेड है। और प्रीलिम्स जो टेस्ट सीरीज है करंट अफेयर्स की, एडवांस करंट अफेयर्स की, तो टोटल पचास टेस्ट हैं। आठवां टेस्ट संडे को शेड्यूल्ड है। Saurabh Pandey C S C app download करें और अपना जो है प्रिपरेशन करें। कोर्स ऑन एआरसी रिपोर्ट वो भी आपका लाइव है, तो इसमें ethics in governance, ethics in governance, terrorism से रिलेटेड रिपोर्ट है, सोशल कैपिटल से रिलेटेड रिपोर्ट है, स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड रिपोर्ट है, सारी की सारी रिपोर्ट्स आपकी अपलोडेड हैं, तो वो भी आप गो थ्रू हो सकते हैं। ये कोर्स भी बहुत आपके लिए इंपॉर्टेंट है। Saurabh Pandey UPSC YouTube channel, Telegram channel को भी आप लोग जरूर से ज्वाइन करें और अपना आंसर पोस्ट कर सकते हैं। the hindu सेशन की पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। सो आज के लिए इतना ही। Thank you everyone, thank you.